राम राम दोस्तों। दोस्तों, कल मैं आपको वीडियो प्रोवाइड नहीं करा पाया, दरअसल मैं कुछ नई चीज़ों पे काम कर रहा था, जल्दी आपको उनकी भी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। लेकिन मार्केट ने काफ़ी बेहतरीन मोमेंटम किया है। अगर आप देखेंगे, अगर आप टेंथ को फोकस करेंगे, टेंथ पे आपने क्या देखा, इस वाले जोन पे मार्केट ने काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनाया। मार्केट आया इस जोन पे, एक बेहतरीन सा मार्केट ने प्राइस एक्शन भी बनाया रिट्रेसमेंट करके। अगर ये इसी डायरेक्शन में मूव करता हुआ चलता तो आपको नेगेटिव साइड और भी बेहतरीन मोमेंटम मिल सकता था। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे काफी बेहतरीन टाइम स्पेंड किया, एक मजबूत सपोर्ट के रूप में मार्केट ने काम किया। और लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं कि पूरा ही दिन, एक घंटे को अगर आप छोड़ दे, पौने एक घंटे को छोड़ दे, तो मार्केट ने एक बेहतरीन सपोर्ट के रूप में काम किया है। तो अब यहां पे सवाल सीधे सीधे ही खड़ा हो जाता है, अगर आप इलेवेंथ की बात कर रहे हैं कि जब तक इस वाले सपोर्ट जोन का मार्केट ब्रेकडाउन नहीं देता तब तक आपको नेगेटिव साइड नहीं सोचना चाहिए। क्लियर क्लियर इतना तो आप अगर मेरी वीडियोस को देखते हैं इतना तो आप समझने लग गए होंगे कि सपोर्ट रेजिस्टेंस पे हम कितना ध्यान रखते हैं और वही चीज आपको समझाने की भी कोशिश करते हैं। अब जैसे ही मार्केट ने मोमेंटम किया, देखो इसी सपोर्ट जोन से मार्केट सपोर्ट लेके फिर से बाउंस कर गया और फिर से एक बेहतरीन सा प्राइस एक्शन बना के आपको मार्केट ने प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया और फिर फिबोनाची के अकॉर्डिंग हमारा जो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया और 52,000 का भी मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया। यानी कि मार्केट ने आपके लिए बहुत सारे सेटअप बनाए और फिर यहां से भी बाउंस करके मार्केट ने आपको एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी दी। सारी चीजों का हम डिटेल में डिस्कशन लॉजिक में करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ चीजें समझनी थोड़ी जरूरी हो जाती है। अगर आप वनडे के टाइम फ्रेम पे आएंगे, वनडे के टाइम फ्रेम पे हम बहुत दिनों से एक डिस्कशन करते हुए आ रहे हैं। क्या डिस्कशन करते हुए आ रहे हैं कि ये वाला जोन हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है जो 52,000 का एक राउंड लेवल है, क्योंकि मार्केट ने पहले यहां पे रेजिस्टेंस के रूप में काम किया था। जब मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया तो मार्केट यहां पे सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था, क्योंकि हम जानते थे अगर कोई रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट मिलता है तो उसकी सपोर्ट की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। आज की कैंडल पे फोकस करो, आपको यहां पे साफ साफ मार्केट में बायर्स एक्टिव होते हुए दिखाई दिए होंगे, यानी कि इस जोन से अभी भी मार्केट ऊपर क्लोजिंग दे रहा है, इवन ऊपर की तरफ मोमेंटम भी दे दिया। भाई स्विंग ट्रेडिंग में ऐसे काफी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बनती है क्योंकि इसमें स्टॉप लॉस काफी छोटा होता है, लेकिन उसके कंपैरेटिवली रिस्क रिवॉर्ड रेशो आपको यानी कि रिवॉर्ड काफी अच्छा मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन अभी हम यहाँ पे स्विंग ट्रेडिंग का डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे सिंपल सी चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि मार्केट में बाइंग आती हुई दिखाई दी, यानी कि कहीं ना कहीं इस जोन पे बायर्स मौजूद है।
तो यहाँ से कुछ पॉइंट निकल के आते हैं। पहला पॉइंट, जब तक कि 52,000 का ब्रेकडाउन नहीं मिल जाता, एग्रेसिवली नेगेटिव साइड पोजीशंस नहीं बनानी चाहिए। दूसरी चीज, मार्केट में अगर यहाँ से सपोर्ट ले रहे हैं तो एक रिस्क लिया जा सकता है। अगर मार्केट में एक नेगेटिव मोमेंटम आया तो पहले सपोर्ट की पॉसिबिलिटी यही रहेगी 52,000। लेकिन अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ ही मोमेंटम करेगा, अगर आप देखेंगे आपको यहाँ पे एक हल्की सी ट्रेंड लाइन भी दिखाई देगी, अगर इसका ब्रेकआउट देके चलता है तो ये 53,000 के एक राउंड लेवल पे जाने की कोशिश कर सकता है। अब वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से समझो भाई। अगर आपने मेरी देखो, कल तो मैं वीडियो नहीं प्रोवाइड करा पाया, उससे पहले वीडियो प्रोवाइड की थी मैंने कि यहाँ पे इनसाइड कैंडल बन रही है कि इनसाइड कैंडल के जिस भी डायरेक्शन में मार्केट जाएगा आपको उसी साइड अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इस साइड गया आपको इस साइड अपॉर्चुनिटी मिली, क्लियर। इसके साथ साथ मैंने आपके साथ एक और डिस्कशन किया था कि या तो 53,000 का मार्केट ब्रेकआउट दे तो पॉजिटिव साइड हम कुछ एग्रेसिवली सोचेंगे, या फिर 52,000 का मार्केट ब्रेकडाउन दे तो नेगेटिव साइड हम कुछ एग्रेसिवली सोचेंगे। ये डिस्कशन हुए थे कि नहीं हमारी? जब तक इस बीच मार्केट रहेगा तो हम छोटे-छोटे पॉइंट पे फोकस करेंगे या फिर आप कम क्वांटिटी में काम करेंगे, टारगेट भी आप छोटे रखेंगे। बात समझ में आई? रिवाइज मैंने क्यों करवाई ये बात? क्योंकि मार्केट इस जोन से बाहर निकलने की कोशिश की थी आज, लेकिन बाहर नहीं निकल पाया, फिर से मार्केट इसी जोन में आपको आता हुआ दिखाई दिया। क्लियर हो गई यहाँ पे। आइए अब हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आएँगे, मैं आपको सारी चीजें समझाऊँगा कि कल के लिए आपको किस तरीके से तैयार रहना चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ एक डिस्कशन कर लेता हूं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे। लॉजिक को समझने की कोशिश करते हैं। लॉजिक काफी सिंपल था। यहाँ पे आप देखेंगे मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है प्रीवियस डे लो का और एक बेहतरीन सा मार्केट ने सेटअप भी बनाया है, यानी कि प्राइस एक्शन भी बनाया है। मार्केट वापस आया, कुछ बाउंस मारा और फिर एक बेहतरीन सा प्राइस एक्शन बना के आपको मार्केट ने एक मोमेंटम भी दिया है। हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट था ये 52,000। क्यों इंपॉर्टेंट था? एक तो मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके गया, दूसरा फिबोनाची के अकॉर्डिंग भी ये इंपॉर्टेंट था हमारे लिए, क्योंकि यहाँ पे 0.5 वाला हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट जोन आ रहा था। भाई 0.5 और 0.618 हमारे लिए दो चीजें ही इंपॉर्टेंट हैं जो मार्केट को बाउंस करवाने में हमारी मदद कर सकती है, मार्केट में एक रिवर्सल ला सकती है। अगर 0.618 का ब्रेकडाउन मिल जाता है तो हमारे लिए घबराने वाली बात हो सकती थी, लेकिन मार्केट ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया है। तो आइए सिचुएशन समझते हैं। सेटअप बहुत, देखो अगर मेरे सेटअप और स्ट्रेटजीज आप सीखना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाइए उन्हें सीख सकते हैं। फिलहाल हम कल के दिन पे फोकस करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बार फिबोनाची लगा के दिखा देता हूं। हालाँकि आप इसके बारे में जानते होंगे, मैंने पहले भी ड्रॉ किया हुआ है, ये पहले से ही ड्रॉ है सारी चीजें, क्योंकि हम काफी दिनों से इन्हें ड्रॉ करते हुए आ रहे हैं। सिंपल सिंपल सी, ओके।
यहाँ पे आप देखेंगे 0.5 और ये 0.618 हम यहाँ पे सारी ये चीजें यहाँ पे ड्रॉ की गई है, ठीक है। अब मैं आपके लिए एक लाइन और ड्रॉ कर लेता हूं। जब तक मैं ड्रॉ करता हूं वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके आइए कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। जैसे मार्केट ने अगर आप ध्यान से देखेंगे ये 0.618 है, ये 0.618 है, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन देने की कोशिश की है और दिया भी है मार्केट ने ब्रेकडाउन, लेकिन मार्केट यहां से फिर से ऊपर ही इसका ब्रेकआउट देके ऊपर प्राइस सस्टेन करने लग गया। मैंने क्या समझाया था कि अगर 0.618 का ब्रेकडाउन मिलके प्राइस नीचे सस्टेन कर जाता है तो आपको मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। यानी कि अगर अप ट्रेंड चल रहा था तो मार्केट में एक नेगेटिव मोमेंटम या उस ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में जाने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। तो यहां पे हुआ क्या, 0.618 का ब्रेकडाउन दिया गया लेकिन प्राइस नीचे सस्टेन नहीं कर पाया और मार्केट ने फिर से इसका भी ब्रेकआउट दे दिया और 0.5 का भी ब्रेकआउट देके ऊपर क्लोजिंग आपको देता हुआ मार्केट दिखाई दिया है। यानी कि कल के लिए हमारा थोड़ा सा इंटरेस्टिंग डे होने वाला है, इसलिए सारी चीजों पे हम थोड़ा सा डिटेल में फोकस करने वाले हैं। इसलिए अपनी आंखें भी खुली रखिएगा, कान भी खुले रखिएगा और माइंड को भी खुले रखिएगा। आइए स्टेप बाय स्टेप डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो ध्यान से देखो, इस जोन में आपके लिए दो नहीं तीन चीजें हैं। पहली, प्रीवियस डे हाई हो गया आपका यहीं पे, दूसरी प्रीवियस डे क्लोजिंग पास में हो गया, तीसरी आपका 0.5 का एक इंपॉर्टेंट लेवल यानी कि 52,246 ये भी पास में हो गया। यानी कि इस जोन में आपके लिए तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो अगर मार्केट ने एक ब्रेकडाउन देके रिवर्सल देके नेगेटिव मोमेंटम दिखाना है, जब तक कि आपको तीनों का ब्रेकडाउन नहीं मिल जाता आपको नेगेटिव साइड बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए। पहली बात समझ में आई कि नहीं आ गई? दूसरी बात को समझो, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इन तीनों चीजों से मार्केट ऊपर रहना चाहिए। अगर यहीं से ऊपर मिलता है तो आपको प्रीवियस डे हाई का ब्रेकआउट मिल जाएगा, आपके लिए सेटअप भी बन जाएगा प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला। अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्या हो सकता है, 0.382 यानी कि 52,507, इसका आपको ब्रेकआउट मिलता है। आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे, ये जो तीन जोन में आपको दिखा रखे हैं इन्हें आप आगे एक्सटेंड करेंगे, उससे आपको काफी मदद मिलेगी कि मार्केट में आप देखो इसे हमने आगे एक्सटेंड किया तो यहाँ पे चार चीजें दिखाई दे रही है। प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन भी दिखाई दे रहा है। क्लियर होगी यहां तक बात। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है इस वाले सिनेरियो पे आप क्या करेंगे? इस वाले सिनेरियो पे जैसे कि मैंने आपको बताया, चार चीजें आपके लिए यहाँ पे, क्या मैं इन्हें ड्रॉ ही कर लूं जिससे कि आपको थोड़ी सी क्लियरिटी मिल जाएगी। इन सपोर्ट जोन को हम ड्रॉ ही कर लेते हैं। इसे मैंने आगे एक्सटेंड कर दिया, ओके। अब मैं उठा के इसे भी आगे एक्सटेंड कर देता हूं, ओके। अब इसे भी उठा लेते हैं, इसे भी आगे एक्सटेंड कर देते हैं, ओके। हो गया। आपको भी इसी तरीके से इन्हें आगे एक्सटेंड करना है। तो हम कहाँ थे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है इस सिनेरियो पे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे चार चीजें हैं, चार कौन कौन सी, जल्दी से रिवाइज करो। प्रीवियस डे हाई है आपका, प्रीवियस डे क्लोजिंग है, तीसरी चीज आपकी क्या है, 0.5 का एक इंपॉर्टेंट लेवल है 52,246, और चौथी चीज क्या है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। तो आप खुद सोचो, जब तक आपको इन चारों का ब्रेकडाउन नहीं मिलता, क्या नेगेटिव साइड सोचा जा सकता है? बिल्कुल भी नहीं सोचा जा सकता। भैया मार्केट को साइडवेज ले जा सकते हैं या फिर मार्केट को बाउंस भी करवा सकते हैं। एक बात और समझो, मैं आपको हमेशा ये कहता हूं कि अगर किसी सपोर्ट जोन पे आपको हैमर मिल जाए या फिर पिन बार बुलिश कैंडल मिल जाए तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज पे आपको रिस्क लेना चाहिए, क्योंकि यहां पे स्टॉप लॉस आपका कंपैरेटिवली काफी छोटा होता है, लेकिन इसके कंपैरिजन में आपको रिवॉर्ड अच्छे मिल जाते हैं। और यहां पे तो चार चार सपोर्ट जोन है, तो अगर इस वाले सपोर्ट जोन पे आपको हैमर मिल जाए या फिर पिन बार बुलिश कैंडल मिल जाए तो आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है। चलो इसका भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले नेगेटिव मोमेंटम का डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे कि हमने डिस्कस किया कि जब तक कि आपको चारों का ब्रेकडाउन नहीं मिलता तब तक आपको नेगेटिव साइड कुछ भी प्लान नहीं करना चाहिए। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया फिर आपके लिए 0.618 यानी कि 51,984 काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हो सकता है। इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए प्रीवियस डे लो काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है। इसका अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो 0.7 वाला यानी कि 51,611 के अराउंड आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। ये आइडिया आपको यहाँ पे लग गया। अब अलग सिनेरियो को डिस्कस करते हैं। अगर मार्केट ने दे दिया आपको गैप अप ओपनिंग, दोस्तों इसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है।
अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो इसका मतलब मार्केट इस वाले सपोर्ट जोन की रेस्पेक्ट कर रहा है। और इस वाले सपोर्ट जोन पे ध्यान दो, जहां से हमने इसे ड्रॉ किया हुआ है, हमने पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस भी देखे हैं, ब्रेकआउट मिलने के बाद मार्केट आपको यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ भी दिखाई दिया है, फिर से ब्रेकडाउन मिला है, फिर से आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहे हैं, फिर से जब इसका ब्रेकडाउन मिला था, ब्रेकआउट मिला था, फिर हमें सपोर्ट देखने को मिले थे। अभी रिसेंटली इसका पिछले दिन ही ब्रेकडाउन मिला था, तब हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिले थे। यानी कि कुल मिला के बात यह है कि अगर आप देखेंगे मार्केट इस जोन की आपको रेस्पेक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, जब जब इस जोन के पास से गुजरा है, तो आप लोग क्यों इग्नोर कर रहे हो? आपको भी इस पे काम करना चाहिए, इस पे चीजें समझनी चाहिए। अगर गैप अप ओपनिंग देने की कोशिश कर रहा है तो इसका मतलब मार्केट इन चारों सपोर्ट जोन पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो उस सिचुएशन पे आपके लिए जो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गए 0.382 यानी कि 52,507 आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखाई दे सकता है। इसका ब्रेकआउट मिला तो ये वाला एक रेजिस्टेंस जोन है जिसकी मार्केट ने फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवंथ को भी आप देखेंगे मार्केट ने बहुत ज्यादा रेस्पेक्ट करता हुआ मार्केट दिखाई दिया था। फिफ्थ को, एट्थ को, नाइन्थ को मार्केट इसकी रेस्पेक्ट करता हुआ दिखाई दिया था। इवन टेंथ को भी आप देखेंगे, टेंथ को भी मार्केट ने इस जोन की रेस्पेक्ट की थी एज ए रेजिस्टेंस। लेकिन वहीं पे अगर दूसरे सिनेरियो को समझे, अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो सकता है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा मार्केट यहाँ पे चार सपोर्ट है। जल्दी से मेरे साथ रिवाइज करो, चार सपोर्ट कौन सा है? प्रीवियस डे हाई हो गया, प्रीवियस डे क्लोजिंग हो गया, और आपके लिए 0.5 का राउंड लेवल हो गया 52,246, और फिर आपके लिए हो गया क्या, कौन सा प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट। अगर गैप डाउन ओपनिंग मिली तो इसका मतलब मार्केट इन चारों को ब्रेक डाउन करेगा। अगर चारों का ब्रेकडाउन मिल गया तो ये क्या बन जाएंगे, सपोर्ट है, ब्रेकडाउन मिलते ही तो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने लग जाएंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहीं पे बन जाएगा। क्या पहले भी इन्होंने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है? बिल्कुल किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट ने काफी बेहतरीन रिवर्सल दिया था। तो अगर वो सिचुएशन बनी फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाएगा 0.618 यानी कि 51,984, और ये किसके नजदीक है, 52,000 के राउंड लेवल के नजदीक है, तो इसलिए हम इसे इग्नोर बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।